और जैसा कि हम लगातार दिखाने की कोशिश कर रहे हैं किस तरह चैम्बर का जो दंगल है शुरू हो चुका है और हमने भी जो चैम्बर का दंगल 2024 का एपिसोड शुरू कर दिया है और मेरे साथ प्रकाश बैद जी है जो पूर्व अध्यक्ष रहे हैं चैम्बर के और मैं सीधे उनके पास जाऊंगा और एक बार फिर से उम्मीदवारी कर रहे हैं, उम्मीदवार है निर्वाचन में, और उनसे मैं थोड़ी प्रतिक्रिया लेने की कोशिश करूंगा। एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद ललन भाई।
प्रकाश जी, पिछले बार जब आप अध्यक्ष थे कई मुद्दों पर आपने काम किया था और कुछ मुद्दे आगे भी बढ़ाए थे और एक बार फिर से आप, आप उम्मीदवार है निर्वाचन में, तो उम्मीद क्या कर रहे हैं और क्या कहेंगे, तैयारी किस तरह की चल रही है निर्वाचन को लेकर?
देखिए, जहाँ तक तैयारी का संबंध है तो इसमें कोई तैयारी करने वाली बात कुछ भी नहीं है। मैं हमेशा कहते आया हूँ कि मेरा एक उद्देश्य है कि मैं अपने आप को समाज के हित के लिए और समाज के काम के लिए समर्पित कर रखा हूँ। आज अगर समाज चाहता है, हमारे व्यापारी भाई चाहते हैं कि उनको मैं नेतृत्व दूँ। मेरा काल के समय में देखा है कि मैं हमेशा व्यापारियों के हित में, व्यापारियों के लिए कहीं भी बेबाक बात को रख सकता हूँ, चाहे वो सरकार के समक्ष हो, चाहे अधिकारियों के समक्ष हो या किसी अन्य के समक्ष में हो। मेरा ऐसा मानना है कि चैम्बर का उद्देश्य क्या है। चैम्बर का उद्देश्य कोई समाज सेवा करने का उद्देश्य नहीं है। चैम्बर है कि किस तरह से हम व्यापारियों को हितों को ध्यान में रख करके जो उनको असुविधाएं सरकार की कुछ नीतियों के खिलाफ या किसी अधिकारी की वजह से अगर व्यापारियों को कोई असुविधा होती है या किसी और डिपार्टमेंट की वजह से होती है, तो उस बात को सरकार तक पहुंचाना और उसकी समाधान हेतु काम करना, ये चैम्बर का उद्देश्य है। तो अगर इसी उद्देश्य को नज़रअंदाज रख करके फिर एक बार जो है मैं इलेक्शन के लिए अवश्य अपने आप का नॉमिनेशन दिया हूँ, और अगर जो भी सदस्य जीत करके आएंगे और अगर उनको लगता है कि मैं नेतृत्व कर सकता हूँ और उनके लिए खरा उतर सकता हूँ, तो डेफिनेटली जो है हम आगे काम करने के लिए इच्छुक रहेंगे।
ऐसे कौन-कौन से विशेष तौर पर मुद्दे हैं जिन पर आने वाले समय में चैम्बर को काम करने की आवश्यकता है, थोड़ा आपसे भी जान लेना चाहूँगा।
देखिए, मुद्दे बहुत हैं। आज अगर हम सबसे बड़ा ज्वलित मुद्दा है जीएसटी का। जिस तरह से जीएसटी को लेकर के व्यापारियों को तंग किया गया है, मुझे याद है कि जब नरेंद्र मोदी जी ने जीएसटी को जब आरंभ किया था, अरुण जेटली जी ने उन्होंने कहा था कि भाई सत्रह अठारह जब उन्होंने इंट्रोडक्शन किया था उस समय कि किसी की फाइल को खुलेगी नहीं, कोई उनको असुविधाएं नहीं आएगी। लेकिन आज 2024 में 23 में व्यापारियों को जिस तरह से परेशान किया गया है, उनकी वो फाइलें खोल करके, जबकि सरकार को खुद को अपना पता नहीं था कि इतने अमेंडमेंट्स लाए हैं कि मान लीजिए कि तीन सौ पैंसठ दिन में तीन हज़ार अमेंडमेंट्स लेकर के आए, तो व्यापारी कहाँ समझ पाएगा इन बातों को। और आज उसी को लेकर के अगर डिपार्टमेंट जो है व्यापारियों को परेशान करता है तो कहीं ना कहीं व्यापारी त्रस्त होता है, वो व्यापार करे या डिपार्टमेंट की कंप्लायंसेस को कंप्लीट करे, वो एक मुद्दा बहुत बड़ा मुद्दा है। दूसरा एक मुद्दा ये भी है कि आज एक व्यापारी को कितने किस्म के लाइसेंसेस लेना पड़ता है। चूँकि मैं केट से जुड़ा हुआ हूँ, केट का उपाध्यक्ष भी हूँ, तो मैं उस उद्देश्य भी मैं बता सकता हूँ कि जिस तरह से लाइसेंस के विषय में हम सरकार से ये अनुरोध कर रहे हैं, मोदी सरकार को, कि जिस तरह से आपने वन नेशन वन टैक्स लाया, उसी तरह से वन नेशन वन लाइसेंस भी होना चाहिए। ये 25 तरह के 26 तरह के लाइसेंसेस नहीं होना चाहिए। और जहाँ तक मुझे जानकारी है कि ये प्रोसेस काफ़ी फाइल आगे तक बढ़ी हुई है और ये इस बार सरकार का गठन होने के बाद हो सकता है दो तीन महीने में और हमारी केट के द्वारा ये प्रयत्न करके भी इस बात को उठाया जाएगा और उठा करके उनको उस चीज़ को वहाँ पे इस मुद्दे को भी लिया जा सके। आज जैसे बंद के विषय में लीजिए कि जो व्यापार बंद का संडे का एक जो इशू था, जो अब और सब इससे एक्वेंटेड हो गए कि भाई संडे को एक दिन बाज़ार बंद रहना है, या अगर तीन सौ पैंसठ दिन बाज़ार खुलना है तो सरकार को ये रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि जिस तरह से बड़े-बड़े माहौल को 365 डेज 24 आवर्स काम करने का दिया जाता है, उस तरह से छोटे व्यापारियों को भी, हाँ उसके राशि को जिस तरह से अगर वो बोलते हैं कि पचास हज़ार है तो छोटे व्यापारियों को पाँच हज़ार लो आप और वो करो, तो वो मुद्दे भी उठाए जा सकते हैं, ताकि जिस तरह से कंपटीशन बाज़ार में है उस बाज़ार को मद्देनज़र रखते हुए व्यापार करने की छूट होनी चाहिए कि वो अपनी इच्छा से जितना भी करे। हाँ, उसमें जो सरकार की कंप्लायंसेस है उसको जो भी ट्रेडर्स कम्युनिटी है वो उसको मद्देनज़र रखते हुए, उसको मानते हुए उस काम को आगे बढ़ाया जा सकता।
प्रकाश जी, जो दायरा है, आपको क्या लगता है जो चैम्बर का दायरा है और इसका दायरा क्या है, मैं आपसे जान लेना चाहूँगा।
मैं आपको जहाँ तक मुझे जानकारी है, मैं पिछले समझ लीजिए कि आप पाँच छः सात सालों से मैं चैम्बर से जुड़ा हुआ हूँ, लेकिन इसके पहले की जब बातें चैम्बर के द्वारा पूर्व लोगों से जब बात करते हैं तो चैम्बर इतनी सशक्त बॉडी है कि इसे आप सरकार के नुमाइंदे कह दीजिए या किसी में कह दीजिए, वो बहुत रिस्पेक्ट और इज्जत से पेश आते थे। और आज वो भी, आज भी वही स्थिति बन सकती है, क्योंकि चैम्बर अपने आप में बहुत बड़ी शक्ति है। व्यापारियों का संगठन देखिए, जब आप किसी भी रूप में अगर बात करते हैं तो अगर आप संगठित हैं तो आपको कोई तोड़ नहीं सकता है। हाँ, इसका ये मतलब नहीं है कि मैं कुछ गलतियाँ करूँ और मुझे जो है मैं चैम्बर का अधिकारी हूँ या चैम्बर का सदस्य हूँ बोल करके मुझ पर कोई दंड नहीं हो सकता, वो नहीं। अगर मैं सही हूँ तो मेरे पे कोई अंगुली नहीं उठा सकता है। ये चैम्बर की बहुत बड़ी शक्ति है और हमारा उद्देश्य भी यही, जब हमने अपने कार्यकाल के दौरान में अगर आप किसी से भी पूछेंगे या कुछ भी चीज़ों को देखोगे तो ये चीज़ साबित होती है कि प्रशासन भी उस बात को मानते थे कि ये चैम्बर एक बहुत बड़ी सशक्त बॉडी है। उसकी बात को, क्योंकि वो किसी के पक्ष और प्रतिपक्ष में बात नहीं करेगा, वो सिर्फ व्यापारियों के हित में बात करेगा, सरकार की जो पॉलिसीज है उसको सही ढंग से इम्प्लीमेंटेशन करने की बात करेगा। अगर कोई कमियां है तो उसको हम कैसा समाधान हो सकता है उसके विषय में हम सरकार को अपना राय मशवरा भेजते हैं कि उसको इम्प्लीमेंटेशन करे। ये हमारा मुख्य उद्देश्य है।
सदस्यता पिछले समय में ज़रूर देखी गई है कि कुछ हद तक बढ़ी ज़रूर है, लेकिन जिस तरह का सदस्यता भर्ती अभियान होना चाहिए, जिस तरह रुचि होनी चाहिए सदस्यों की, अभी तक देखी नहीं गई और लगभग 900 के दायरे में ही सीमित रह चुकी है जो सदस्यता है। क्या कारण क्या है, सदस्य जो कम होने का कारण क्या है? और इसका जो एरिया है आपका, जो यह चैम्बर है तिनसुकिया चैम्बर का, कितना दूर तक है?
देखिए क्या होता है, जैसे हर वर्ष हर दो साल के बाद में नेतृत्व बदलता है, कभी हम प्रेसिडेंट थे, कभी कोई और प्रेसिडेंट, कभी और। ये डिपेंड करता है कि जो आदमी चैम्बर को लीड करता है उसमें व्यापारी क्या देखते हैं कि क्या चैम्बर के द्वारा हमारी समस्याओं का समाधान हो सकता है, तो वो अपने आप जुड़ेंगे उनके साथ में। और हमारा प्रयास भी ये रहेगा, हम किसी के पास जाकर के क्यों किसी को कहें कि आप चैम्बर के सदस्य बनो। अगर उनको ये लगेगा कि चैम्बर एक सशक्त संस्था है जो व्यापारी के हित के लिए और व्यापारियों के लिए काम करती है, तो वह अपने आप जुड़ेंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो ये तो देखो, मैं जितने भी लोग चैम्बर में अभी जितने सदस्यगण हमारे जो अभी 38 लोग जो खड़े हुए हैं, उसमें कोई 25 लोग जीतेंगे। उस 25 लोगों से ये आह्वान जरूर रहेगा कि आप इस नीति से काम करें कि हर व्यक्ति चैम्बर में अपने आप से स्वेच्छा से वो चैम्बर का सदस्य बने। देखो, मैं आपके चैनल के माध्यम से व्यापारियों को भी बताना चाहूँगा कि इसी तरह के संगठन, हमारा ये पिछहत्तर साल पुराना संगठन है। मैं केट के द्वारा भारत के हर स्टेट में, मैं हर चैम्बर में कम से कम नहीं है तो मुझे पचासों चैम्बर में जाने का मौका मिला है। और जब भी कोई मौका मिलता है तो हम वहाँ सीखने के पॉइंट ऑफ व्यू से जाते हैं वहाँ पे, उनसे सीखने के लिए। तो वहाँ हमें पता चलता है कि वहाँ की जो अगर अगर फ़ीस के बारे में करें तो पाँच हज़ार से लेके दस हज़ार, बीस हज़ार चैम्बर की फ़ीस होती है और हंस हंस के व्यापारी उस फीस को देता है और वो अपने आप को सम्मानित और गौरवित फील करता है कि मैं उस चैम्बर का सदस्य हूँ। हमारे यहाँ तो सिर्फ हम नौ सौ रुपया ले रहे हैं।
लेकिन कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि उसमें हम ही लोगों की कमी, जो भी सदस्य चुन करके आते हैं उनकी कमी कहूँगा, हमारी कमी कहूँगा कि शायद हम उनकी अपेक्षाओं में खरे नहीं उतरे होंगे, इसलिए वो लोग इसको दूर हो जाते हैं उससे। देखिए, मैं तो उसका एक उदाहरण के तौर पे आप दे सकता हूँ। जब हम अध्यक्ष थे और हमने जीएसटी के अगेंस्ट में एक भारत बंद का आह्वान दिया था केट ने, और चूंकि उस समय केट नॉर्थ ईस्ट के लिए बहुत नया था, लेकिन उस प्लेटफॉर्म के साथ में लेकर के हमने पूरा का पूरा नेशनल चैम्बर ऑफ कॉमर्स का हेतु में पूरे नॉर्थ ईस्ट में उसके उद्देश्यों को और उसकी बात को लेकर के, और मुझे फख्र के साथ मैं कह सकता हूँ कि उस एक आह्वान पे पूरा नॉर्थ ईस्ट बंद हुआ था। तो हम कैसे कह दें कि ये चैम्बर की शक्ति कमज़ोर है? बिल्कुल नहीं है। व्यापारियों को भी चाहिए कि देखिए, कमियां सब में है। मैं कभी भी नहीं कहूँगा कि प्रकाश में कोई कमी नहीं है, प्रकाश में भी दस कमियां हो सकती है। आप कमियों को ना देखें, आप ये देखिए कि क्या किस व्यक्ति के द्वारा या किस संगठन के द्वारा हमारी समस्याओं का समाधान हो सकता है। देखिए, हर समस्याओं का समाधान ना तो चैम्बर कर सकता है, ना चैम्बर का कोई भी पदाधिकारी कर सकता है, लेकिन उनका मुख्य उद्देश्य होना उस बातों को पुरजोर ढंग से सरकार के समक्ष या उन अधिकारियों के समक्ष रखना और उसको फॉलोअप करना। फॉलोअप करके अगर मान लीजिए कि समाधान का, तो मैं नहीं सोचता हूँ कि उसका समाधान नहीं हो सकता। अब मैं एक आपके चैनल के माध्यम से मैं पूरे तिनसुकिया व्यापारियों को, चाहे वो सदस्य हैं या सदस्य नहीं है, मैं हमेशा अपने वक्तव्य में कहता हूं कि अगर हम चैम्बर का नेतृत्व लेते हैं और करते हैं या चैम्बर के बिहाफ में कोई भी काम करते हैं, तो मेरा हमेशा से ये मानना है कि मैं सिर्फ सदस्य की बात नहीं करता हूँ, मैं बोलता हूँ पूरे व्यापारियों के हित में चैम्बर काम करेगा। जब गुड़ का जिस समय में हमारे कार्यकाल के समय में गुड़ की को लेकर के कुछ एक समस्या आई थी, जिसमें अधिकांश व्यापारी गुड़ के चैम्बर के साथ जुड़े हुए नहीं थे, लेकिन हमने चैम्बर के द्वारा प्लेटफॉर्म पे उनका भी समाधान का काम करके दिया है। वो आप अगर गुड़ के व्यापारियों को जाके पूछेंगे तो वो बताएंगे कि ऐसा है। तो हमारा एक कहना पड़ेगा कि अगर आप चाहते हो कि आपकी बात को पुरजोर ढंग से सरकार के समक्ष रखा जाए और उसका समाधान हो, तो मेरा अनुरोध सब व्यापारियों से रहेगा कि आप चैम्बर के सदस्य अवश्य बने, जितनी शक्तिशाली देंगे।
जी जी।
और उसके साथ साथ मैं आपको और एड एड ऑन करना चाहूँगा कि चूंकि CATE, Confederation of All India Traders, जिसका मैं पूरे नॉर्थ ईस्ट का प्रभारी भी हूँ, मैं वहाँ का राष्ट्रीय अध्यक्ष उपाध्यक्ष भी हूँ, तो मेरा ऐसा मानना है कि सब जानते हैं कि प्रवीण खंडेलवाल जी जो वहाँ के महामंत्री हैं, उनको प्रधानमंत्री जी ने विशेष तौर पे चांदनी चौक की सीट दी है और वो अवश्य जीतेंगे। और ये इतिहास है कि चांदनी चौक से जो भी व्यक्ति जीत कर गया है, वो आज तक का पुराना अगर इतिहास देखते हो तो उन्हें मंत्रालय भी मिला है। आज अगर प्रवीण खंडेलवाल जीत करके पार्लियामेंट में जाएगा और अगर उन्हें, मुझे पूर्ण विश्वास है कि उन्हें मंत्रालय भी मिलेगा, अगर वो मिलता है तो केट और नेशनल चैम्बर ऑफ कॉमर्स मिल करके नॉर्थ ईस्ट के व्यापारियों के समाधान हेतु हर काम किया जा सकता है।
क्योंकि हमारा पार्लियामेंट में एक व्यक्ति ऐसा रहेगा जो हमारी बात को वहाँ पुरजोर ढंग से रखेगा। हर मंत्रालय के साथ में उनका कनेक्ट है और चूंकि वो जब एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बन करके जाएंगे तो उनकी शक्ति और बढ़ जाएगी और उनकी शक्ति बढ़ने के साथ साथ हमारे संगठनों की शक्ति बढ़ती है। तो ये मैं एक विश्वास दिलाना चाहूँगा आने वाले समय में व्यापारियों को कि कैट और नेशनल चैम्बर ऑफ कॉमर्स के द्वारा आपकी बात को दिल्ली तक मैं वादा करके कह सकता हूं कि ठोक करके आपकी बातें उठाऊंगा और दिन रात एक कर देंगे कि उनकी समस्या का समाधान करके दिखाएंगे। मैं एक छोटा सा उदाहरण आपको दूंगा। जब हमारी आसाम सरकार ने पानी के विषय में कुछ एक डिसीजन लिया था तो उस डिसीजन के लिए मेरे पास में उस समय कैट के प्लेटफॉर्म पे गुवाहाटी से उनके एसोसिएशन के सेक्रेटरी और प्रेसिडेंट ने मुझे फ़ोन किया। तिनसुकिया में करीबन नौ फैक्ट्रियाँ, उनके लोग नुमाइंदे मेरे पास आए और आकर के उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किया कि आप हमारा ये उद्देश्य और इस मुद्दे को एक समाधान की तरफ ले जाके दे सकते हैं। और मैं आज आपके चैनल के माध्यम से फिर एक बार, मैंने पहले भी कहा है और आज भी मैं कहता हूँ कि वो कैट की शक्ति थी, किस तरह से हमने अपने मुख्यमंत्री जी को समझाया, बताया, हमारी समस्याओं को अवगत कराया। और मैं उनको धन्यवाद देता हूँ दिल से हमारे मुख्यमंत्री जी को कि उन्होंने हमारी बात को सुना और उसमें कुछ समाधान निकाल करके उनका दिया। तो देखिए, ये शक्ति है संगठनों की। तो अगर आप संगठित हैं और संगठन के साथ साथ में अगर आप शक्ति बन के पीछे उभर सकते हैं तो देखिए आगे जाके आपकी बात उठाने के लिए हम कहीं भी कमज़ोर नहीं होंगे। ये मैं अपनी तरफ से बता सकता हूँ, कैट के भी आप में बोल सकता हूँ। अगर मुझे जिता करके, अगर हमारे सदस्यगण हमें जिताते हैं और अच्छे सदस्यों को वहाँ भेजते हैं और अगर वहाँ फिर मौका मिलता है तो आपकी बात को तो मैं वादा कर सकता हूँ कि मैं पुरजोर ढंग से आपकी बात को उठाऊंगा, हर मुद्दे पे बात की जाएगी। और जैसा मेरा व्यक्तित्व कहूँगा या मेरा विचारधारा, मेरी काम करने की शैली है, मैं हमेशा सबको साथ में लेकर के चलता हूँ। ये शायद कुछ कम लोग, देखो मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि सब लोग मेरे बारे में कोई गलत राय या गलत बात नहीं रख सकते हैं, लेकिन मेरा हमेशा से एक उद्देश्य रहता है कि सबको साथ में लेके चलो। मैं हमेशा ये कहता हूँ कि जो भी काम किया मेरी टीम ने किया, मैं कभी नहीं कहता हूँ कि प्रकाश ने कोई काम किया, मैं उनके साथ खड़ा रहता हूँ, आगे जाके कहता हूँ जो अगर कोई भी नकारात्मक बात हो उसके लिए मैं जिम्मेवार हूँ, सकारात्मक बात के लिए मेरी टीम काम करती है। मैं कभी भी ये नहीं कहता हूँ कि मैं उसने मुझ मैंने किया या मैं कर दूंगा, ऐसा मैं कभी नहीं कहता हूँ इस बात को। मैं पुनः एक बार आपके चैनल के माध्यम से मैं सभी व्यापारियों से अनुरोध करूँगा कि आप अपने दिमाग से सोच करके चयन करें 25 सदस्यों का, जो सदस्यगण जीत करके आएँगे वो उनको अगर लगता है कि भाई जिसको उनको अच्छा लगे कि ये प्रतिनिधित्व कर सकता है, उसको अगर देते हैं करने के लिए, तो उसके हिसाब से काम जो है व्यापारियों के हित में काम को किया जा सकता है, करेंगे, ये आश्वासन दे सकता हूँ मैं सबको अच्छी तरह से और बहुत पुरजोर ढंग से। लेकिन साथ ही साथ मैं एक अनुरोध, फिर एक बार मैं सबसे अनुरोध करूँगा कि आप सब आने वाले समय में 2024-25 में आप सब चैम्बर के मेंबर बनिए। नौ सौ रुपया मतलब तीन रुपया पर दिन का भी नहीं होता है। हम एक तामुल पान खाते हैं तो दस रुपया खा के पिक मार के फेंक देते हैं। एक पुड़िया खाते हैं, ज़्यादातर लोग मैं देखा हूँ व्यापारी वर्ग में भी बहुत लोग खाते हैं, पचास सौ रुपया की पुड़िया खा कर थूक देते हैं। तो कृपया मेरा अनुरोध रहेगा कि उस नौ सौ रुपये का ना ना देखें, बल्कि चैम्बर के सदस्य आप बने। ये मेरा अनुरोध सबसे आज मैं आपसे उम्मीद रखता हूँ मेरे व्यापारी भाइयों से कि वो सब इस बात को सुनने के बाद चैम्बर के सदस्य ज़रूर बनेंगे। और मैं आश्वासन देता हूँ कि अगर हम चैम्बर में हैं तो आपकी बात को दिल्ली तक, हमारे तिनसुकिया लेवल में से लेके गुवाहाटी से लेकर के दिल्ली तक आपकी बात को उठाएंगे और उसका समाधान करने का पुरजोर ढंग से हम कोशिश करेंगे।
धन्यवाद। और ये थे प्रकाश बैद जी, और कोशिश करेंगे कि निर्वाचन के दौरान और भी हम इनसे थोड़ी बातें करें। फिलहाल मैं लूँगा विदा, हमारे साथ बने रहिए, आप देखते रहिए Breaking First Samachar.